हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल online shikshan पर। मित्रों, आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें वीडियो को और ज़्यादा से ज़्यादा इस कोऑपरेट करने की कोशिश किया करिए थोड़ा सा, है ना, और अपना सेहत का ध्यान देते हुए पढ़ाई पे ध्यान देंगे। चलिए आज हम लोग देखने स्टार्ट कर देते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट से। क्वेश्चन नंबर 42 क्या कहता है दोस्तों, ध्यान से देखिए। क्वेश्चन नंबर 42 क्या बोल रहा है, परमाणु ऊर्जा के महत्वपूर्ण स्रोत कौन-कौन से हैं। तो शायद हमने आपको पिछले वीडियो में भी कराया था, लेकिन थोड़ा सा रिवीजन कर लीजिए, फिर आगे चलते हैं हम लोग, है ना। चलिए, परमाणु ऊर्जा के महत्वपूर्ण स्रोत कौन-कौन से हैं मित्रों, तो आपको पता है जितने भी रेडियो एक्टिव या फिर रेडियो धर्मी आपके खनिज पदार्थ होते हैं रेडियोधर्मी, वह सब के सब परमाणु ऊर्जा के ही स्रोत होते हैं, है ना। जैसे कि यूरेनियम हो गया, थोरियम 90 हो गया, यूरेनियम 92 हो गया, पोलोनियम हो गया, है ना, यह सब, ट्यूलेरियम हो गया, ये सब दोस्तों जो है आपके रेडियोधर्मी पदार्थ हैं। जैसे कि आपका अगर देखें एफ ब्लॉक, एफ ब्लॉक में देखेंगे तो 14 एक्टिनाइड्स और 14 आपके नीचे देखेंगे तो एफ ब्लॉक में दो होते हैं, एक्टिनाइड्स और आपके लैंथेनाइड श्रेणी। तो लैंथेनाइड, एक्टिनाइड्स, लैंथेनियम, एक्टेनियम, ये सब के सब आपके रेडियो एक्टिव धर्मी पदार्थ ही होते हैं जो कि मैन मेड होते हैं। अगर आपसे पूछा जाता है कि आपके पीरियोडिक टेबल में कितने एलिमेंट हैं, तो आप बता देते हैं 118 है। कितने हैं? 118 है। लेकिन अगर आपसे पूछा जाता है कि S P D F block में कितने कितने एलिमेंट हैं, तो आप एस ब्लॉक में बताते होंगे कि 13 एलिमेंट है, जिसमें हाइड्रोजन है, वह समान एस एस प्रकार के जो आपका ग्रुप है उसके समान गुणधर्म अपना दिखाता है, उस वजह से उसे एस ब्लॉक में रखते हैं, है ना। वैसे तो हाइड्रोजन आपका सबसे हल्की धातु है पूरे विश्व का, मतलब वह आपके स्पेस में पाया जाता है अधिकतम। इसके बाद आ जाते हैं पी ब्लॉक, एस पी, पहले डी ब्लॉक देख लेते हैं। डी ब्लॉक में दोस्तों 40 एलिमेंट होते हैं। कितने हो गए अभी तक, हमने कितने डिसाइड कर लिया, 13 और 40। 40 हमारे, ये हमारे एस ब्लॉक के, ये हमारे एस पी डी, ये डी ब्लॉक के। और एफ ब्लॉक के हमने देखा 28, 14 14 करके 28। इन दोनों को जोड़ दीजिए, 40, 40 प्लस 28 कितना हो गया, 68, 68 प्लस 13, अड़सठ दस अठहत्तर, अठहत्तर दो बहत्तर, और सॉरी चालीस बीस साठ आठ अड़सठ, अड़सठ दो सत्तर एक इकहत्तर, यानी कि सेवेंटी वन, सेवेंटी वन आपके तो यह हो गए। अब बचा D block, S P D, P block बचा। तो पी ब्लॉक को आप निकाल सकते हैं 118 में से माइनस करके मित्रों, 118 में से माइनस कर दीजिए। जब 118 में से आप इकहत्तर मान लीजिए 70 को माइनस करते हैं, तो 70 को जब माइनस करेंगे तो 30 10 40 8 48 बचेगा। 48 में से एक और माइनस करेंगे तो 47, 47 एलिमेंट भैया आपका पी ब्लॉक में आता है, एस पी, पी ब्लॉक में आता है, है ना। ये चीज़ याद रखेंगे, ठीक है मित्रों। उसमें मेटलॉइड भी होता है। मेटलॉइड जैसे कि आपका hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, boron से स्टार्ट होता है बोरान, उसके बाद आपका जर्मेनियम, सिलिकॉन, इसके बाद ट्यूलेरियम, पोलोनियम, ये सब आपके जो होते हैं भैया। बिस्मथ, बिस्मथ तो बिल्कुल नीचे हो जाता है ना, बिस्मथ कर लीजिए कि आपके पंद्रहवें ग्रुप का तत्व है, एलिमेंट है, नीचे बिल्कुल आता है ना।
याद रखेंगे दोस्तों। जैसे कि बोरान ग्रुप, जैसे कि हम बात करें, आपको एक मिनट आप पीरियडिक टेबल थोड़ा देख लेंगे, फिर उसके बाद आपको बिल्कुल सारी चीज़ें क्लियर हो जाती हैं इसमें, क्योंकि इसमें साइंस से रिलेटेड भी बहुत सारे क्वेश्चन आ जाते हैं ना, तो इसमें से मिक्स क्वेश्चन होते हैं। चलिए अच्छा आगे चलते हैं। इसका राइट आंसर आप बता देंगे यूरेनियम, थोरियम, रेडियम और खनिज के विखंडन के लिए यह जाने जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 43 की तरफ बढ़ते हैं। घाघरा का युद्ध कब और किसके बीच हुआ था? अच्छा, घाघरा का युद्ध भैया अफगानों के साथ ही हुआ था, अफगान और बाबर के बीच हुआ था घाघरा का युद्ध, जिसमें कि शेर शाह सूरी आ गया था भैया बाबर के विरुद्ध, क्योंकि बाबर ने छेड़ दिया था अफगानों के खिलाफ, तो शेर शाह सूरी भी अफगान होता है। लेकिन पूछा जाता है अगर आपसे कि शेर शाह सूरी किस अभियान में बाबर का साथ दिया था, तो उसके जस्ट पहले वाले में जो मादनी राय के साथ लड़ा गया था, है ना। आ, क्या नाम था उसका मादनी राय के साथ? पानी पिया खाना खाया, चंदेरी की लड़ाई, है ना, चंदेरी की लड़ाई, चंदावर की नहीं, चंदावर की जयचंद के साथ लड़ी गई थी, याद रखेंगे जयचंद दोस्तों, जयचंद वाला लड़ाई था वो ग्यारह सौ चौरानवे में हुआ था। लेकिन यह चंदेरी की लड़ाई है, चंदेरी की लड़ाई लड़ी गई थी एक साल पहले, यानी पंद्रह सौ अट्ठाईस में, ठीक है ना, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 44, बाबर की पुत्री कौन थी तथा बाबर का उत्तराधिकारी कौन हुआ? ये भी कल क्वेश्चन हम पढ़े थे, लेकिन एक बार रिवीजन कर लेते हैं फटाफट। तो बता दीजिए बाबर की पुत्री गुलबदन बेगम तथा बाबर की <coughs> बाबर का उत्तराधिकारी हुमायूं था। औरंगजेब का जन्म कब हुआ था? तो बता देंगे सोलह सौ इक्यासी ईस्वी में तीन नवंबर को हुआ था। दीन ए खास तथा दीवान ए आम किस शासक द्वारा बनवाया गया? तो बता देंगे शाहजहां द्वारा बनवाया गया, क्योंकि इसी के समय स्थापत्य कला चरमो सीमा पे था। निम्नलिखित में से धात्विक पदार्थों को छांटिए भैया। धात्विक मतलब धातु को छांटना है, तो सिंपल सा है, जो धातु है हमारे वो हमारे एस ब्लॉक, पी ब्लॉक और डी ब्लॉक में भी होते हैं। देखिए एस और डी ब्लॉक तो पूरा का पूरा धातु से ही भरा होता है, है ना। और नीचे जो एफ ब्लॉक होता है उसमें तो रेडियो एक्टिव, रेडियोधर्मी पदार्थ होते हैं लगभग लगभग पूरे आपके। और S P D, D S P, P block में छः, लगभग छः आपके धातु होते हैं दोस्तों, छः नहीं, छः सात आठ, आठ के आसपास, आठ या नौ धातु होते हैं आपके, है ना। एक बार आप इसे देख लेंगे। तो लोहा, तांबा, सोना जो इसमें दिया हुआ है आपका हो जाएगा। देखिए लोहा अगर, अगर बात करता है तांबा का, तांबा मतलब आयरन हो गया, hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur, chlorine, argon, potassium, calcium, scandium, titanium, vanadium, chromium, manganese, iron, cobalt, nickel, copper, यानी कि ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन इसका परमाणु क्रमांक हो जाएगा। सोना यानी कि ए यू, ए यू से दिखाते हैं, इसका, इसका परमाणु क्रमांक हो जाएगा सेवेंटी नाइन। मरकरी से एक पीछे आता है लोहा, लोहा मतलब iron, hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur, chlorine, argon, potassium, calcium, scandium, titanium, vanadium, iron, iron आ गया, यानी कि आपका बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीसवें नंबर पे आ जाता है, ठीक है ना, छब्बीस नंबर पे होता है। इस तरह आप याद कर लेंगे सारी चीज़ों को, जो कि दूसरों से आगे रहेंगे हमेशा।
भारतवर्ष में सबसे अधिक सोना किस स्थान पर पाया जाता है? कर्नाटक के कोलार खान में, हमने आपको विधिवत बताया था भैया, यहाँ पे बहुत अधिक सोना पाया जाता है। <coughs> अगर बात करता है हीरा कहाँ पाया जाता है, तो मध्य प्रदेश के पन्ना में पाया जाता है। पन्ना जिला एक है और पन्ना की खान भी उसी जगह है, है ना। अगर बात करता है क्रोमियम, मैंगनीज, चांदी, यह कहाँ पाया जाता है, तो बता देंगे ज्वार खान में पाया जाता है। ज्वार खान कहाँ पे है, तो राजस्थान में है, है ना दोस्तों, याद रखेंगे। बॉक्साइट का एक उपयोग बताइए। तो जहाज, हवाई जहाज के निर्माण में बॉक्साइट का यूज होता है, सबसे बड़ी चीज़ है। वैसे एल्यूमिनियम भी यूज होता है और आपके बहुत सारे मेटल्स यूज होते हैं उसमें। किस योजना का मुख्य उद्देश्य समावेशी विकास था? समावेशी विकास कराना हमारे बारहवीं पंचवर्षीय योजना का था दोस्तों। बारहवीं पंचवर्षीय योजना खत्म होते ही हमारा स्टार्ट हो गया नीति आयोग, ठीक है, national institution transformation transformation of India, उसका फुल फॉर्म हो जाता है नीति आयोग का। एक जनवरी 2015 को स्थापित हुआ, जिसके अध्यक्ष हमारे प्रधानमंत्री होते हैं और इसमें सीईओ अमिताभ कांत हैं, राजीव कुमार उसके उपाध्यक्ष हैं। लेकिन जो हमारा पंचवर्षीय योजना है दोस्तों, इसके भी अध्यक्ष हमारे हुआ करते थे प्रधानमंत्री ही। पहले प्रधानमंत्री जो थे दोस्तों हमारे जवाहरलाल नेहरू, इसके पहले अध्यक्ष थे और उन्हीं के कार्यकाल में इसे बनाया भी गया था, याद रखेंगे दोस्तों। और यह 1950 को इसका गठन हुआ था, उन्नीस सौ इक्यावन से इसका कार्य प्रारंभ हो गया था, ये चीज़ें याद रखेंगे। अभी तक बारह पंचवर्षीय योजना आ चुकी थी। एक बार जब कहा जाता है गैर कांग्रेसी सरकार जब आ, इनका आता है मोरारजी देसाई का सतहत्तर अठहत्तर में, तो तीन साल सतहत्तर अठहत्तर उन्यासी, तीन साल के लिए इसे कह लीजिए कि स्थगित करके एक एक साल के लिए चला दिया गया था। इसके बाद दोस्तों दो बार बीच में और गैपिंग होती है। एक बार कह लीजिए कि जब इंदिरा जी गांधी जी का एसेसन हो जाता है और इसके बाद एक साल पहले ही यानी कि चौहत्तर के पास, चौहत्तर पचहत्तर, तो तीन साल में गैप होता है, मतलब कि तीन बार इसमें कह लीजिए कि अवकाश ग्रहण किया गया था इसमें। इसके बाद हमारा पंचवर्षीय योजना कंटिन्यू रहा 2017 तक। <coughs> नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन देखेंगे, अणुशक्ति ऊर्जा संरक्षण केंद्र की स्थापना कब हुई थी? तो बता देंगे सन उन्नीस सौ बासठ में हुआ था मित्रों, इस चीज़ को याद रखेंगे। 52 शीतोष्ण प्रदेश में पाए जाने वाले दो पशुओं के नाम लिखिए। शीतोष्ण, अब आपको पता होना चाहिए शीतोष्ण जब बात कर रहे हैं तो टेम्परेट जोन, टेम्परेट बोल रहे हैं दोस्तों, ट्रॉपिकल जोन, ट्रॉपिकल जोन आपके तुरंत दिमाग में स्ट्राइक कर देना चाहिए। शीतोष्ण और उष्णकटिबंधीय, शीतोष्ण उष्णकटिबंधीय, देखिए ट्रॉपिकल जोन मतलब उष्णकटिबंधीय होता है, सॉरी दोस्तों, उष्णकटिबंधीय का मतलब कि कर्क रेखा से लेकर मकर रेखा के बीच में, है ना, उष्णकटिबंधीय होता है। शीतोष्ण प्रदेश मतलब थोड़ा सा ऊपर, जैसे कि बात करें हम लोग का यूपी पूरा का पूरा किसमें आ जाता है, बता देंगे दोस्तों, उष्णकटिबंधीय से ऊपर है ना कर्क रेखा, क्योंकि यूपी से थोड़े होकर जाती है। कर्क रेखा हमारा राजस्थान में 24 किलोमीटर तय करती है, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, आपका पश्चिम बंगाल, उसके बाद त्रिपुरा, मिजोरम, है ना, यहाँ पे जाती है। तो आपको पता होना चाहिए ये बातें। तो शीतोष्ण प्रदेश में पाए जाने वाले दो पशुओं के नाम बता दीजिए, जंगली घोड़े हो गए, जंगली भैंस हो गए, यह सब शीतोष्ण के प्रदेश के दोस्तों पशु हैं।
हुमायूं की असफलता के दो कारण लिखिए। तो पहले तो हुमायूं जो है, हुमायूं की भूलें जो थी, हुमायूं भूल करता था बहुत सारी चीज़ें, क्योंकि कह लीजिए कि वो अपने आप को बहुत ज़्यादा ताकतवर इस वजह से समझने लगा था, सोच रहा था कि मेरे पास बहुत बड़ी सेना है, है ना। इसके बाद हुमायूं के सगे संबंधी भी उसके साथ नहीं देते हैं, इस वजह से भी वह हुमायूं कमज़ोर हो जाता है। बाद में शेर शाह सूरी आता है सरहिंद की लड़ाई में, यानी कि सॉरी बिलग्राम की लड़ाई में दोस्तों 1540 में, है ना, चंदे जिसे बोलते हैं हम लोग क्या, डी सी के, कन्नौज की लड़ाई। तो कन्नौज की लड़ाई में उन्हें पछाड़ के भगा देता है बाहर अपने देश से। 10 साल बाद आते हैं, जब इनका कह लीजिए कि 1545 में जब यह आपका शेर शाह सूरी चला जाता है, अलविदा हो जाता है, इसका किसी बम कांड में इसकी मृत्यु हो जाती है, तो इसको बाद में पता चलता है तो ये आता है। और मच्छीवाड़ा की एक लड़ाई होती है 1555 में, जिसे हम लोग किस नाम से जानते हैं, सरहिंद की लड़ाई के नाम से जानते हैं, है ना। तो वहाँ पे लड़ाई करता है शेर शाह सूरी के वंशजों से, उसके बाद जीतता है, फिर अपना शासन करने लगता है, है ना, याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर 54, जहांगीर द्वारा विजित चार राज्यों के नाम लिखिए। तो कंधार, मेवाड़, अहमदनगर और कांगड़ा, तो यह सब उसके जीते हुए राज्य थे। क्वेश्चन नंबर 55, औरंगजेब ने दक्षिण भारत में किन राज्यों पर आक्रमण किया? तो बीजापुर और गोलकुंडा दोस्तों, है ना, बीजापुर के शासक का नाम बता देंगे और गोलकुंडा के शासक का नाम बता देंगे आप थोड़ा सा। औरंगजेब जो है दोस्तों बहुत ही कल अपने भाइयों को, जो इसके सबसे बड़े भाई थे दारा शिकोह, उनको बिल्कुल बेइज्जती के साथ हराता है और उनके कल फेस पर बहुत ज़्यादा कालिख वगैरह पुतवा कर पूरे गांव में, मतलब पूरे शहर में घुमाना, अपने पिताजी को बंदी बनाना, यह समझकर कि हमारा उत्तराधिकारी हमारे बड़े भाई हो जाएंगे। तो याद रखेंगे मित्रों, मतलब कि जो आपका शाहजहाँ था, शाहजहाँ के कह लीजिए कि कितने पुत्र थे दोस्तों, तो बता देंगे शाहजहाँ के सात, मतलब चौदह तो थे लेकिन आधे मर चुके थे और सात बचे थे। सात में से चार बच्चे, चार पुत्र थे और तीन पुत्रियां थी, है ना दोस्तों। <coughs> तो याद रखेंगे। अच्छा, जहाँ आरा कौन थी तो आप बता देंगे। और इसी के डर के कारण औरंगजेब जो है दोस्तों ना, अपना कह लीजिए वंश नहीं बढ़ाता है, अपना पुत्र नहीं कह लीजिए ऐसा करता है कि अपने पुत्र को नहीं शिक्षा दीक्षा देता है, और उस यह सोचकर कि जैसे हमने अपने पिता के साथ किया, हो सकता है हमारा पुत्र भी हमारे साथ ऐसा कर दे, है ना। तो यह सब सारी गलतियाँ इसकी रहती हैं, बहुत सारे कल ये भ्रम होते हैं। वैसे जैसे करनी होती है वैसे भरनी होती है। जो आपके बारे में गलत सोचेगा उसके साथ गलत होगा, जो आपके मेहनत का फ़ायदा उठाएगा, है ना, तो समझ लीजिए जो आपकी मेहनत को नहीं समझता है ना, वो एक दिन पक्का दोस्तों पछताएगा, है ना, आपके खोने से पछताएगा। आप अगर उस चले जाओगे ना तो यह सोचेगा कि शायद यह रहता तो मेहनत होती रहती थी, है ना। तो ये सारी चीज़ें सोचता हो तो याद रखेंगे, मेहनत दिन पे दिन, मेहनत किसी का आभार नहीं होता है, मेहनत खुद की मर्जी से होती है। अगर आप चाहते हैं मेहनत करना तो करिए, है ना, क्योंकि जब तक मेहनत नहीं है तब तक दुनिया में कुछ भी नहीं है। दुनिया तो आपको पूछेगी भी नहीं मित्रों, है ना, इतना ध्यान रखिएगा। चाहे जो हो, चाहे पापा हो, मम्मी हो, पापा मम्मी की बात ही छोड़ दीजिए पहले, मतलब भाई बहन या फिर नाते रिश्तेदार जो है ना, सबको भूल जाइए आप। आराम से पढ़ाई करिए मस्ती के साथ, कुछ बनने के बाद मस्त सभी लोग पूछेंगे भी, चाहे जो हो मित्रों, चाहे दोस्त ही क्यों ना हो, खास दोस्त क्यों ना हो, हम बात कर रहे हैं ना, आप कभी उनसे पूछिएगा क्या अगर हम जिस दिन कमाएंगे नहीं क्या हमको पूछोगे, तो खुद बोलेगा, नहीं पूछेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत ने अंग्रेज और फ्रांसीसियों के बीच संघर्ष के दो कारण लिखिए। तो बहुत सारे कारण थे दोस्तों, लेकिन इसमें दो ही कारण बोल रहा है, तो याद रखिएगा। सप्तवार्षिक लड़ाई भी चल रही थी फ्रांस में, बाद में देवरा की लड़ाई होती है 1760 में, क्योंकि इसके साथ तीन लड़ाइयाँ होती हैं, फ्रांसीसी और भारत सॉरी इंग्लैंड के बीच में तीन लड़ाइयाँ होती हैं। तीसरी लड़ाई में मतलब कि तीसरी लड़ाई के बीच में ही 1760-61 की लड़ाई होती है दोस्तों। उसी में यह तय हो जाता है कि फ्रांसीसियों का बोरिया बिस्तर सिमट जाएगा मित्रों, है ना। तो याद रखिएगा काफ़ी अच्छे से लड़ाई होती है, <coughs> इन लोग का सफाया हो जाता है। भारत में व्यापार प्रतिस्पर्धा बहुत तेज होती है क्योंकि यूरोपीय आते रहते हैं। अंग्रेज तथा फ्रांसीसियों की राजनीतिक महत्वाकांक्षाएं बहुत ज़्यादा होती हैं दोस्तों। यही होता है संघर्ष का कारण, क्योंकि पता है आपको जब दो कंपटीशन, दो कंपटेटिव या फिर दो कंपटीशन में उतरे शिक्षार्थी क्यों ना हो या फिर कोई भी हो, अगर दो कंपटेटिव कंपटीटर हैं तो आपस में ज़रूर सोचेंगे किसी न किसी तरह इसको हराया जाए, और उसी जगह जीत और हार की फैसला होती है और बहुत कड़ाके की लड़ाई होती है। यही कारण देखने को मिला था हमारे भारत में भी, अनेक यूरोपीय कंपनियाँ आना स्टार्ट हो गई थी। चौदह सौ अंठानवे से सबसे पहले आपकी यूरोपीय कंपनी पुर्तगाल आई थी। वास्को डी गामा ने चौदह सौ अंठानवे में केरल के कालीकट में आए थे और राजा जमोरिन दोस्तों उनका बहुत भव्य तरीके से स्वागत किए थे। और जब वो यहाँ पे आते हैं तो मसाले का कुछ टेस्ट करते हैं, और क्योंकि यूरोप में बहुत ठंड वगैरह पड़ती है तो वहाँ पे मसाले जो है मांस वगैरह में लगा के खाया जाता था। तो जब वो मसाले को मांस में लगा के खाते हैं तो बहुत टेस्टी इनको लगता है, और उस मसाले को राजा जमोरिन से कहते हैं भैया पैक कर दो। अब वो पैक कर देते हैं, पैक करवा देते हैं, और वह कुछ मसाले को लेके जाते हैं तो उनको पता चलता है एक का साठ गुना कमा रहे हैं, मतलब एक रुपये का ले जा रहे हैं तो इकसठ रुपये का वहाँ बेच रहे हैं, मतलब साठ रुपये का मुनाफा हो रहा है। मतलब समझ रहे हैं, एक हज़ार का सामान साठ हज़ार में बेच रहे हैं, मतलब कि कितने सत्तर हज़ार में दोस्तों, मतलब साठ हज़ार इनका मुनाफा हो रहा है। एक हज़ार का सामान सत्तर हज़ार में, आ, मतलब कि इकसठ हज़ार में मान लीजिए बेच रहे हैं, मतलब साठ गुना इनका मुनाफा हो रहा है, मान लीजिए एक का साठ रुपये ये कमा रहे हैं। इस तरह उन्होंने देखा तो बहुत सारे अल्मीडा हो गया, अल्बुकर्क हो गया, ये सब आने लगे वहाँ से, है ना। ब्लू पॉलिसी किसकी थी यह बता देंगे आप। तो ये सब सारी चीज़ें आने लगती हैं। आपको पता है पंद्रह सौ दस और पंद्रह के आसपास में दोस्तों यह गोवा पे हमारे अधिकार कर लेते हैं, और गोवा पे अधिकार जो कर लेते हैं दोस्तों, बाद में सबसे लास्ट में जब भारत आज़ाद हो जाता है तब यह छोड़ के जाते हैं, यानी कि उन्नीस सौ इकसठ में यह छोड़ के चले जाते हैं, है ना। तो बहुत सारे ऑपरेशन वगैरह ऑपरेशन हमने चलाया था, तो बाद में यह इनको छोड़कर जाना ही पड़ता है। तो इस तरह याद रखेंगे, सबसे पहले कंपनी जो आने वाली थी पुर्तगाली थी, फिर उसके बाद जो कंपनी की बात कर रहे हैं दोस्तों, मानव की बात नहीं कर रहे हैं, कंपनी की, पुर्तगाली थी, फिर अंग्रेजी कंपनी थी, अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी, फिर उसके बाद आपका फ्रांसीसी थी, फिर डच थी, फिर डेनिश थी दोस्तों। इस तरह क्रम से है, आप इसे याद कर लेंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अस्थायी बंदोबस्त के दो लाभ लिखिए। अस्थायी बंदोबस्त के दो लाभ हैं, इससे कंपनी के तथा लोगों के आर्थिक हितों का अधिक रक्षा हुई है। इससे राज्य को एक निर्धारित आय निश्चित समय पर प्राप्त हो जाती थी, चाहे पैदावार हो या ना हो। क्वेश्चन नंबर 58 में यह बोला जा रहा है, लॉर्ड विलियम बेंटिंक के चार सामाजिक सुधार लिखे। लॉर्ड विलियम बेंटिंक पहला भारतीय गवर्नर जनरल दोस्तों, यह आपके तैंतीसवां यानी कि उन्नीस सत्रह सौ तैंतीस के चार्टर एक्ट के थ्रू, एक मिनट दोस्तों, अठारह सौ तैंतीस के चार्टर एक्ट के थ्रू भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया था। सबसे पहला भारत का governor general Lord William Bentinck रहता है दोस्तों, जो राजा राम मोहन राय, सरस्वती चंद्र विद्यासागर के समय आया था और कह लीजिए बहुत सारे सुधार करता है हमारे भारत में राजा राम मोहन राय के साथ मिलकर, है ना। सती प्रथा का उन्मूलन करता है, विधवा पुनर्विवाह को हटाता है, मतलब बहुत सारी चीज़ें यह सही करता है और बाद में इसका परिणाम हमें देखने को मिलता है, है ना। तो याद रखेंगे लॉर्ड विलियम बेंटिंक 1928 से लेकर सॉरी सत्रह सौ सॉरी दोस्तों अठारह सौ अट्ठाईस से लेकर अठारह सौ चौंतीस पैंतीस तक, पैंतीस छत्तीस तक यह रहता है, है ना, याद रखेंगे दोस्तों। लॉर्ड विलियम बेंटिंक के चार सामाजिक सुधार थे दोस्तों। सती प्रथा का अंत, ठगी प्रथा का समाप्त, प्रेस के प्रति उदार दृष्टिकोण और बाल हत्या तथा मानव बलि का निषेध दोस्तों। अच्छा दोस्तों बताएंगे <coughs> जो बालक व्यापार है हमारे किस अनुच्छेद में लिखा गया है? बालक व्यापार तो बता देंगे, बालक जो व्यापार है दोस्तों हमारे अनुच्छेद नंबर 24 में लिखा गया है। देखिए बालक का आप देखिए बालक को काम धंधे में नहीं लगाएंगे, यह 24 में लिखा है। और बालक का व्यापार किसी भी मानव का तस्करी करना अनुच्छेद नंबर 23 में लिखा गया है, है ना, तो याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट, रेगुलेटिंग एक्ट होता है, एक पिट्स इंडिया एक्ट होता है। तो पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी में आया था और रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर में आता है दोस्तों। याद रखेंगे गवर्नर जनरल का परिषद की दया पर निर्भर होना, यही रेगुलेटिंग एक्ट का कारण था, मतलब कि मतलब था। सर्वोच्च न्यायालय का अस्पष्ट क्षेत्राधिकार भी होता है, याद रखेंगे इसको। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। लॉर्ड क्लाइव की दो उपलब्धियां लिखिए। तो लॉर्ड क्लाइव दोस्तों यही तो पहला गवर्नर होता है, पहला गवर्नर किसी बंगाल का गवर्नर, सिर्फ गवर्नर जनरल नहीं, गवर्नर दोस्तों लॉर्ड क्लाइव, है ना। तो इसी के समय तो होता है आपका प्लासी की लड़ाई, फिर मुनरो आता है, मुनरो के समय हो जाता है लॉर्ड मुनरो के समय भैया बक्सर की लड़ाई, है ना। तो ये बातें आपको पता होना चाहिए दोस्तों। लॉर्ड क्लाइव अर्काट की विजय तथा ईस्ट इंडिया कंपनी की शक्ति बढ़ाना, यह इसकी उपलब्धियां थी, याद रखेंगे। प्लासी का युद्ध किसके बीच हुआ था? तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी तथा बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला के बीच हुआ था सत्रह सौ सत्तावन में दोस्तों। याद रखेंगे मीर कासिम धोखा देता है जो इनका सेनापति होता है। बाद में इनको प्लासी, प्लासी कहाँ पे पड़ता है? उड़ीसा में पड़ता है दोस्तों, है ना। उड़ीसा में काफ़ी दूर पर प्लासी के क्षेत्र में इनको भका के फुसला के क्लाइव ले जाता है और यह लड़ाई नहीं कहिएगा क्योंकि वहाँ पे बस इनको एक कह लीजिए कि भयावह में रख कर इन्हें मार दिया जाता है, है ना। तो याद रखेंगे क्योंकि इनके सैनिक इनके सपोर्ट ही नहीं कर रहे थे, सबके सब हो गए थे, दोनों सेनापति थे वो हो गए थे हमारे किसके, क्लाइव के प्रति। पैसे रुपए देकर बाद में आपको पता है मीर कासिम गद्दी पर आता है, सॉरी मीर जाफर होता है दोस्तों, मीर कासिम नहीं, मीर कासिम तो बाद में आता है, मीर जाफर होता है, मीर जाफर जो इनका रहता है सेनापति। इसके बाद मीर जाफर का दामाद ही रहता है मीर कासिम, तो बाद में वही तो विद्रोह करता है, तो कह लीजिए कि बक्सर की लड़ाई हो जाती है, है ना, याद रखेंगे। संसद के कितने अंग हैं? तीन अंग हैं, लोकसभा, राष्ट्रपति और भैया राज्यसभा, ठीक है। नेक्स्ट सिक्सटी थ्री का क्वेश्चन का आंसर बता देंगे। धात्विक पदार्थ के दो उदाहरण दीजिए, तो लोहा, तांबा, टीन, जस्ता, सीसा, चांदी, सोना आदि दोस्तों। Question number sixty four, last question आज का, टुंड्रा प्रदेश में चलने वाली बर्फीली हवाओं को क्या कहते हैं? तो याद रखेंगे ध्रुव से आने वाली जितनी हवाएं होती हैं सब पुरगा तथा ब्लिजार्ड कहलाती हैं। देखिए ध्रुव से अगर <coughs> ध्रुव यानी कि पोल से, साउथ पोल चाहे नॉर्थ पोल से हवाएं अगर मेडिटेरियन मतलब कि भूमध्य रेखा की तरफ आ रही हैं तो वह समझिएगा ठंडी हवाएं हैं। अगर भूमध्य रेखा से पोल की तरफ जा रही हैं हवाएं तो आपकी गर्म हवाएं होंगी दोस्तों। हमेशा हमेशा याद रखेंगे उत्तरी पोल में जो हवा चलती है वो हमेशा अपने एंटी क्लॉकवाइज चलती है, क्लॉकवाइज नहीं दोस्तों, एंटी क्लॉकवाइज चलती है। और जो हमारा दक्षिणी हेमिस्फीयर में हवाएं चलती हैं वो हमेशा और हमेशा क्लॉकवाइज चलती हैं, है ना, तो वो अपने दाएं तरफ मुड़ती हैं, है ना, याद रखेंगे क्लॉकवाइज। क्लॉक कैसे चलता है, अपने बाईं तरफ मुड़ती है, है ना, तो याद रखेंगे मित्रों clockwise, anti clockwise, anti clockwise north hemisphere में और साउथ हेमिस्फीयर में क्लॉकवाइज, है ना। तो इस तरह है आपके यह सेशन समाप्त होते हैं। आप लोग अच्छे तरीके से पढ़ाई करिए मित्रों। चलिए धन्यवाद मित्रों।